हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की। इसमें से जो सबसे ज़्यादा प्रश्न देखने को मिलेंगे वो होंगे उत्तराखंड के, लगभग लगभग सत्रह से अठारह क्वेश्चन होंगे उत्तराखंड के, पाँच से छः प्रश्न होंगे वो रहेंगे हिंदी के, बाकी बचे जो प्रश्न है वो रहेंगे जीके के। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। तीस में से आपका स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। ये जो क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहा है इसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके बाद बात करेंगे जो कल का प्रश्न था उसकी। बद्रीनाथ मंदिर के निर्माण के लिए, बद्रीनाथ मंदिर जो कि चमोली में है, बद्रीनाथ मंदिर के निर्माण के लिए किस कत्यूरी शासक ने भूमि दान दी थी? ललित सुरदेव, सोमचंद, ज्ञानचंद या फिर बसंतदेव। तो ये आपको बताना है इसका सही जवाब। अब बात करते हैं जो कल का प्रश्न था उसकी। कल का प्रश्न था उत्तराखंड का प्रथम रेलवे स्टेशन जिसे 2003 में आईएसओ का दर्जा दिया गया। लगभग लगभग सभी ने उसका सही उत्तर दिया हुआ है। तो आज का जो प्रश्न है बद्रीनाथ मंदिर के लिए किसने भूमि दान दी थी कत्यूरी शासक ने, इसका सही जवाब आपको आज के कमेंट बॉक्स में बताना है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? तो भ्रमर से यानी कि जो भौरा है उसका पर्यायवाची नहीं है, तो यहां से प्रश्न एग्जाम में अवश्य आता है। सलभ, सिलीमुख, चंचरीक या फिर मिलिंद। तो इसका सही उत्तर जैसे भ्रमर का पर्यायवाची ये चंचरीक भी ऑप्शन नंबर बी भी सही है, मिलिंद भी है, सिलीमुख भी है, और जो नहीं है तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो सलभ ये भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है, बाकी ये सब याद रखेगा। सिलीमुख ये एग्जाम में आता है, सिलीमुख, मिलिंद, बाकी चंचरीक भी है ही, तो इसे भी याद कर लीजिएगा। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कबीर वाणी के डिक्टेटर थे, कबीर वाणी के डिक्टेटर थे, इस वाक्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है? उद्धरण चिन्ह, अवतरण चिन्ह, पुनरुक्ति सूचक या फिर टीका सूचक। यानी कि ये जो आप चिन्ह देख रहे होंगे ना, ये वाला ये जो यहाँ पर ये, ये, ये भी लगा हुआ है, तो यही बताना कि कौन सा चिन्ह है। तो ये है उद्धरण चिन्ह, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। तो एक प्रश्न तो ये आपने चिन्ह पहचान लिया, एक नंबर इसमें पक्का है। बाकी ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है कि कबीर वाणी के डिक्टेटर थे, ये किसने कहा था? तो ये भी सीधे सीधे एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये कहा था हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो ये भी बिल्कुल याद रखेगा, एक नंबर ये भी बनेगा एग्जाम में। और बाकी आपने ये चिन्ह तो पहचान ही लिया है। जैसे टीका सूचक क्या होता है, जैसे टीका सूचक जैसे कहीं पर जैसे स्टार इस तरह का दिखेगा और कहीं मतलब कि प्लस तरीके इस तरह से, या कहीं उस तरह से का ये दिखता है यहाँ पर टीका सूचक। बाकी पुनरुक्ति सूचक जो होता है जैसे इस तरह का, जैसे ये सिंगल लगा है तो ये, ये इस तरह से ये, तो ये हो जाएगा इस तरह का पुनरुक्ति सूचक चिन्ह। इसका उत्तर हो जाएगा कबीर वाणी के डिक्टेटर थे तो उद्धरण चिन्ह। बाकी कबीर वाणी के डिटेक्टर थे ये किसने कहा था? तो ये मैंने आपको बताया हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो ये भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सीधे सीधे एग्जाम में देखने को मिलेगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? ये विलोम है और यहाँ पर चार क्वेश्चन आपके बनेंगे। क्षर अक्षर, स्वल्पायु चिरायु, समास व्यास या फिर आहार विहार। क्षर और अक्षर बिल्कुल सही है दोस्तों। समास और व्यास, सिर्फ और सिर्फ समास और व्यास एक नंबर के लिए ये भी पूछा जा सकता है, क्योंकि समास का व्यास होगा बहुत कम ही लोग करते हैं, संधि भी ऑप्शन में है, कई लोग संधि कर देते हैं, ठीक, तो आपको नहीं करना है। और क्षर अक्षर तो सही है, समास का व्यास ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्वल्पायु चिरायु ये भी सही है, तो ये तीन तो सही हो गए। बाकी आहार का बिहार थोड़ी ना होगा, ये बिहार तो से घूमने वाला बिहार होगा, ये नहीं, मतलब बिहार तो से जगह ये वाला बिहार होता है, पर ये बिहार अलग वाला है। तो आहार का बिहार ना होकर के तो आहार का क्या होगा, निराहार होगा। आहार का क्या होगा, निराहार होगा। तो यही हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही। बाकी समास व्यास इसे तो याद ही रख लीजिएगा, क्योंकि ये एग्जाम में बन सकता है कि समास का क्या होता है तो व्यास, क्योंकि वहां पर संधि भी रहता है तो कई लोग संधि टिक करके आ जाते हैं तो फिर गलती हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, अधोलिखित लोकोक्ति का सही अर्थ बताइए। आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, ये यूकेपीएससी के द्वारा जो आर ओ आर ओ का था उसमें भी पूछा गया है और जगह भी बना है प्रश्न। धर्म के नाम पर व्यापार करना, पवित्र जगह का दुरुपयोग करना, या फिर बड़ा लक्ष्य निर्धारित कर छोटे कार्यों में लग जाना, या फिर उपयुक्त सभी। तो ये सभी तो है नहीं। धर्म के नाम पर व्यापार ये भी सही नहीं है, पवित्र जगहों का दुरुपयोग करना ये भी सही नहीं है। आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, यानी कि बड़ा लक्ष्य निर्धारित कर जो छोटे लक्ष्य कार्यों में लग जाना, तो यही हो गया। तो ये हो गया दोस्तों इस तरह का क्वेश्चन ये भी आता है, जैसे कि मतलब कि आप आए थे समूह की तैयारी करने और कुछ और करने में लग गए इस तरह से, तो यही हो गया इसका सही उत्तर बड़ा लक्ष्य प्राप्ति कर छोटे कार्यों में लग जाना, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। अगला क्वेश्चन है, तद्भव शब्द निर्दिष्ट कीजिए। इसमें से आपको तद्भव बताना है। तद्भव यानी कि जो संस्कृत से परिवर्तित होकर, यानी कि जो संस्कृत के समान नहीं होगा वो होगा हिंदी जैसा। आधा, विद्या, कूप या फिर व्योम। तो व्योम बिल्कुल है, व्योम नभ ये किसका होता है पर्यायवाची में, जैसे अंबर का कूप ये बिल्कुल है। विद्या ये भी तत्सम है, विद्या ये भी तत्सम है, किसी लड़की का नाम भी होगा विद्या, ये भी तत्सम है। ये आधा जो हो जाएगा ना ये हो जाएगा तद्भव, क्योंकि इसका हो जाए अर्ध, तो ये हो जाएगा हमारा कौन सा तद्भव। अगला क्वेश्चन है, दूसरों की बात में दखल देना के लिए एक शब्द क्या होगा? हस्तक्षेप, दूरदर्शी और आक्षेप या फिर उपकारी। तो उपकारी तो है नहीं जिस पर उपकार किया गया हो। दूरदर्शी यानी कि कह सकते हैं कि जो दूर की सोचे, इस तरह से दूरदर्शी। अब इन दोनों में टक्कर है। जिन जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर ए किया हस्तक्षेप बिल्कुल गलत है, इसका सही उत्तर हो जाएगा दूसरों की बातों में दखल देना के लिए जो एक शब्द होगा ये हो जाएगा आक्षेप। फिर एग्जाम में होता है कि हम भी सही करके आए थे, फिर आंसर की मिलाते हैं, तो आंसर की में जैसे ऑप्शन बी नंबर वहाँ आयोग के द्वारा दिया जाएगा रहेगा, फिर बहुत से लोग फिर ए टिक करके आते हैं इसमें, क्योंकि दूसरों की बातों में दखल देना तो ये आक्षेप होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रसिद्ध साहित्यकार शैलेश मटियानी का जन्म उत्तराखंड के किस जनपद में हुआ था? नैनीताल, चमोली, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अल्मोड़ा में इनका जन्म हुआ था। VPDO 2018 का क्वेश्चन है, जिन्होंने सभी लगभग लगभग बहुत उन्हें सही किया होगा, एक नंबर सभी को मिला होगा। और जो VPDO पिछली बार मेरिट भी उसमें लगभग लगभग कम की थी, लड़कियों का तो कई जैसे अट्ठावन कितना की चौवन और कहीं तो अड़तालीस में भी हो गया, जैसे बागेश्वर से ओबीसी में से चौवन अड़तालीस में भी हो गया था, कई लड़कियों का कहीं जगह कम में भी हो गया था। तो मेरिट इस बार भी जैसे ग्रेजुएशन लेवल का है तो सत्तर तक तो रहेगी रहेगी, बाकी आप लोग तैयारी करते रहे, वो जितनी रहेगी वो देख लेंगे बाद में। प्रसिद्ध इसका सही उत्तर हो जाएगा शैलेश मटियानी का जन्म हुआ था अल्मोड़ा में, और जन्म कब हुआ था तो 1931 में, 1931 में 14 अक्टूबर को जन्म हुआ था। इनसे भी एग्जाम में प्रश्न आता है, किसी एग्जाम में जन्म पूछ लिया, किसी एग्जाम में जैसे कब हुआ था तो 1931 में। और जैसे इनकी रचनाएं की बात करें, जैसे कहानी है दो दुखों का एक सुख, उपन्यास जैसे छोटे छोटे पक्षी, ये एग्जाम में पूछा गया था, छोटे छोटे पक्षी, इसी संबंधित जैसे याद रख लिए छोटे छोटे पक्षी है तो कबूतर खाना है इस तरह से। और बोरवली से बोरीबंदर तक ये जो इनका पहला उपन्यास है तो ये भी एग्जाम में आता है। आकाश कितना अनंत है ये भी इनका है। बावन नदियों का संगम ये भी इन्हीं का है। जनपक्ष और विपक्ष पत्रिका का इन्होंने संपादन भी किया था। अब इन्होंने बहुत कुछ लिखा है शैलेश मटियानी ने, आपको इनकी कुछ कुछ चीज़ें याद कर लेनी है। बाकी जैसे इनकी तीन रचना इनकी अगर देखने को मिलेंगे एक किसी और की, तो कौन सी शैलेश मटियानी की नहीं है तो फिर वहाँ पर दिक्कत हो सकती है। तो इसे बिल्कुल याद रखिएगा, शैलेश मटियानी का जन्म अल्मोड़ा में, क्योंकि इन्होंने बहुत कुछ लिखा तो कुछ कुछ चीज़ें याद रखनी, क्योंकि सभी सब तो किसी को भी याद नहीं होती, इतना रखना भी नहीं याद आपको। इसका अगला अगला क्वेश्चन है, शहीदों की आत्मा की शांति के लिए कौन सा नृत्य किया जाता है? हंता नृत्य, छलिया नृत्य, सैद नृत्य या फिर रणभूत नृत्य। तो इसका उत्तर हो जाएगा शहीदों की आत्मा की शांति के लिए रणभूत को रणभूत नृत्य किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। ये रणभूत नृत्य वही है जैसे कि वीर, जो वीर होते हैं, जैसे वीर को भड़ू कहा जाता है, तो उनकी याद में ये लगता है रणभूत नृत्य टिहरी में। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष माणकू ने जयदेव के गीत गोविंद का चित्रण किया था? सत्रह सौ बाईस, पैंतीस, तीस या फिर बयालीस। तो माणकू ने जो गीत गोविंद, जयदेव की गीत गोविंद, कई बार तो आयोग पहले तो ये पूछ चुका है कि जयदेव का चित्र ये किसकी है, तो गीत गोविंद किसकी है, तो जयदेव की। पहले तक आता था, अब तो खैर नहीं आएगा, क्या पता अभी जाए, लेकिन इसका सूत्र हो जाएगा सत्रह सौ तीस में किया था माणकू ने। और माणकू ने जैसे माणकू ने जो आंख मिचौली है, आंख मिचौली उसका भी चित्रण किया है, आंख मिचौली का। एक एग्जाम में भी बना था कि माणकू और चैतू को किस पवार शासक ने संरक्षण प्रदान किया था, आश्रय दिया था, तो ये हो जाएंगे महाराजा सुदर्शन शाह। तो सुदर्शन शाह ने दिया था इनको आश्रय, तो ये भी बिल्कुल याद रखेगा चैतू और माणकू को, तो भी ये भी एग्जाम प्रश्न आ चुका है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सत्य कथन का चयन कीजिए। मोस्टा रिंगाल से बनाया जाता है, बिल्कुल सही है, मोस्टा रिंगाल से ही बनाया जाता है, सीधे सीधे कई बार एग्जाम बनाया पहले तक। देहरादून को ताम्रनगरी कहा जाता है। कालीन उद्योग के लिए विशेष रूप से पिथौरागढ़ तो प्रसिद्ध है। चमोली जिलों तो ये भी करेंगे, फिर दोनों करेंगे क्योंकि इसका क्षेत्र हो जाएगा एक और तीन दोनों सही।
कालीन उद्योग के लिए जैसे मुंशियारी, धारचूला, ये सब पिथौरागढ़ में जो प्रसिद्ध हैं। मोस्टा रिंगाल से बनाया जाता है, ये बिल्कुल सही है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बाकी ताम्र नगरी देहरादून को ना कह करके ताम्र नगरी कहा जाता है अल्मोड़ा को, ताम्र नगरी अल्मोड़ा को कहा जाता है। और पीतल नगरी भी अल्मोड़ा के मरचूला में बन रही है, तो ये बाल मिठाई का घर अल्मोड़ा, ताम्र नगरी राजाओं की घाटी, ये सब अल्मोड़ा को कहा जाता है। तो ये यहाँ पर हो जाएगा ताम्र नगरी अल्मोड़ा। कई बार एक नंबर के लिए पूछा गया कि ताम्र नगरी एक नंबर के लिए, इस तरह से तो यहाँ पर अलग तरह से प्रश्न है, लेकिन ताम्र नगरी किसे कहा जाता है एक नंबर के लिए, अल्मोड़ा, इस तरह से और ऑप्शन जैसे देहरादून, इस तरह से तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अल्मोड़ा में। तो इसका सही उत्तर जो कि मोस्टा रिंगाल से बनाया जाता है, ये भी ये भी एक और तीन दोनों सही। अगला क्वेश्चन है लोक कलाकार और क्षेत्र, तो इनमें से कौन आपको ये ए बी सी डी इस तरह से आपको सुमेलित करना है। लोक कलाकार और उनके क्षेत्र दिए हुए हैं आपको दोस्तों, कोई ना कोई जरूर पता होंगे, जैसे गिरीश तिवारी गिरदा, तो इनके बारे में तो आपको पता ही होगा क्योंकि कुमाऊनी जन कवि हैं। बसंती बिष्ट के बारे में भी आपको पता होगा, ये जागर गायिका हैं, तो ये भी बिल्कुल सही। तो तीन और चार किसी में देख लीजिए, तो दो ऑप्शन हमारे बचे क्योंकि एक ए वाले में भी है और बी वाले में भी, दो ऑप्शन तो वैसे ही कट गए हमारे, अब फिफ्टी फिफ्टी हो गया है। तो गिरीश तिवारी गिरदा, कुमाऊनी जन कवि, बसंती बिष्ट जागर गायिका, तो ये एग्जाम में आते हैं प्रश्न। मीना राणा, ये जगत राम वर्मा दोस्तों कुछ दिन पहले भी आया था प्रश्न, जो अंसारी गायक हैं। मीना राणा अपने आप ही एक ऑप्शन बचा गढ़वाली गायिका, तो ए का दो देखिए तो ऑप्शन नंबर बी की तरफ हम जाएंगे। ये ऑप्शन आपको वहाँ भरना है जब एग्जाम देंगे, पर यहाँ आपको याद रखना है गिरीश तिवारी गिरदा, कुमाऊनी जनकवि, बसंती बिष्ट जागर गायिका, जगत राम वर्मा जौनसारी गायक, मीना राणा गढ़वाली गायिका। तो इसलिए मैंने दो बार बताया क्योंकि आपको याद हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है, बिस्सू मेले के अंतर्गत होने वाले धनुष बाणों के युद्ध में भाग लेने वाले जो भाग लेते हैं उनको स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? नायक और चमियाल, वालिक या फिर ठोठोरी। तो ये चमियाल, ये वालिक के तो खैर जैसे जो देवीधुरा मेला होता है बग्वाल खेलते हैं उनको धोखा कहा जाता है, तो ये तो वहाँ होते हैं जो खेलने वाले होते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा ठोटोरी। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिस्सू मेला जो कि जौनसार बाबर क्षेत्र उत्तरकाशी में भी लगता है और ये धनुष बाणों के युद्ध के लिए प्रसिद्ध है, तो स्थानीय भाषा में इसको ठोठोरी कहते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही। तो उत्तरकाशी से जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा इसके बारे में ज़्यादा, क्योंकि आपके यहाँ ये होता है, जो उत्तरकाशी से होंगे आप एक बार जरूर कर, कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में सभी को सर्व सभी को शिक्षा और ज्ञान हेतु स्कूल चलो अभियान की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? दो हज़ार में, दो हज़ार दो में, दो हज़ार एक में, दो हज़ार तीन में। इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड में स्कूल चलो अभियान, ये सभी छोड़ दीजिए, स्कूल चलो अभियान इतना याद रखिए कब हुआ था? दो हज़ार एक में। आपने जैसे कि स्कूल चलो अभियान जब जो प्राइमरी स्कूल में जब मैं भी पढ़ता था तो स्कूल में जैसे एक पेंसिल बनी होती थी इस तरह की नटराज वाली, यहाँ से चली रहेगी, एक तरफ यहाँ पर लड़की एक तरफ लड़का इस तरह से बैठा ही रहेगा। फिर स्कूल चलो यहाँ पर सब पढ़ें सब बढ़ें इस तरह से लिखा रहता था, सब पढ़ें सब बढ़ें इस तरह से। तो स्कूल चलो अभियान यही चला था कब? दो हज़ार एक में। तो ये बिल्कुल याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही।
अगला क्वेश्चन है, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है। स्वच्छ सर्वेक्षण वर्ष 2020 में उत्तराखंड की कौन सी नगर पंचायत प्रथम स्थान पर रही? रुद्रप्रयाग, देवप्रयाग, नंदप्रयाग, विष्णुप्रयाग। अब रुद्रप्रयाग अलग है, बाकी देवप्रयाग टिहरी में है, विष्णुप्रयाग खैर तो पंचप्रयागों में है। इसका सही उत्तर हो जाएगा नंदप्रयाग। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में उत्तराखंड की जो नंदप्रयाग नगर पंचायत है ये प्रथम स्थान पर रही। तो ये, एक अच्छा क्वेश्चन एग्जाम आ सकता है, तो ऑप्शन नंबर टी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही, याद रखेगा। अगला क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रिपीट होगा फिर से, एक बार यहाँ आ गया कनिष्ठ सहायक 2018 में, फिर से आएगा। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अठारह इक्यासी। तो यही याद रखिए, बाकी बीस इकतालीस ये सब छोड़ दीजिए। अठारह इक्यासी तो यही आपको बिल्कुल याद रखना है, यही है। बाकी जैसे अठारह लिखा है, बाकी उसी को उल्टा करके इक्यासी, ये वैसे आठ एक तो आठ एक करने में खाली मतलब अजीब लगता है याद करने में, तो अठारह इक्यासी इस तरह से, जैसे अठारह है तो अठारह है तो उसी को उल्टा करके इतना अठारह इक्यासी, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जनसंख्या वृद्धि दर इतनी रही थी। अगला क्वेश्चन है, किस पर्यावरणविद ने हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा दिया था? अब दोस्तों ये जिन्होंने दिया था वो आज इस दुनिया में नहीं रहे, आज ही की बात है, मैंने भी आज देखा उनके बारे में पढ़ा, तो वो हैं, इसका सही उत्तर हो जाएगा सुंदरलाल बहुगुणा। तो ये हमारे बीच अब नहीं रहे सुंदरलाल बहुगुणा। काफ़ी इनके बारे में न्यूज़ में भी, जैसे अखबार में बहुत कुछ आता था, उनको भी मैं पढ़ता था, और ये आज हमारे बीच नहीं रहे। इनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, इनका जन्म हुआ था 1927 में टिहरी में, 1927 में इनका जन्म हुआ था टिहरी में, और 1981 में इन्होंने पद्मश्री लेने से भी मना कर दिया था 1981 में। और रिचर्ड, जो एक रिचर्ड बेकर थे, इनके इन्होंने इनके साथ वृक्ष मानव संस्था की भी स्थापना की थी। और जैसे चिपको आंदोलन के बारे में आपने सभी ने सुना होगा, पढ़ा होगा, उसको शिखर तक पहुंचाने में इनकी बहुत मतलब कि महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। तो सुंदरलाल बहुगुणा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही। बाकी इनको भगवान इनकी आत्मा को शांति दे, और इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ये इनसे एग्जाम में भी प्रश्न बनेगा, लेकिन बड़ी दुख की बात है कि ये हमारे बीच अब नहीं रहे। उन्नीस सौ सत्ताईस में जन्म हुआ था और आज जैसे कितनी ये कितना चल रहा है, उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार इक्कीस चल रहा है, तो लगभग लगभग इतने ये रहे हमारे बीच सुंदरलाल बहुगुणा। बाकी इनका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान रहा। तो हिमालय बचाओ देश बचाओ सुंदरलाल बहुगुणा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। बाकी अनिल प्रकाश जोशी, चंडी प्रसाद भट्ट, इनके बारे में अलग से बात करेंगे। जैसे ये भी पर्यावरणविद हैं, चंडी प्रसाद भट्ट, अनिल प्रकाश जोशी, हेस्को के संस्थापक। अगला क्वेश्चन है, ये दोस्तों जीके के आ गया है और ये भी बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। भारत का अपने पड़ोसी देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा के विस्तार का आरोही क्रम है, तो ये भी आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कई बार इस तरह से प्रश्न आता है कि बांग्लादेश के साथ कितनी सीमा लगती है, तो चार हज़ार छियानबे लगती है।
तो सबसे ज़्यादा क्योंकि आरोही क्रम पूछा है तो आरोही यानी कि क्या होता है कि बढ़ते हुए क्रम में हमको लगाना है। तो नेपाल तो आएगा नहीं क्योंकि सबसे ज़्यादा मैंने बांग्लादेश, आपको भली बात पता है, दो ऑप्शन हमको देखने हैं। टक्कर है पाकिस्तान और नेपाल के साथ, तो सबसे जो ज़्यादा यहाँ पर नेपाल के साथ होगी, फिर उसके बाद पाकिस्तान, चीन, फिर बांग्लादेश। तो नेपाल के साथ कितनी लगती है? तो नेपाल के साथ लगती है वो सत्रह सौ पचास या इक्यावन के आसपास लगती है, सत्रह सौ पचास इक्यावन के आसपास। और पाकिस्तान के साथ लगती है तैंतीस तेईस, तैंतीस तेईस, और चीन के साथ लगती है चौंतीस अट्ठासी, चौंतीस अट्ठासी, और बांग्लादेश के साथ चार हज़ार छियानबे। तो कई बार एक नंबर के लिए इस तरह से भी बन जाता है, तो इसका सूत्र हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरह से भी देखने को एग्जाम में प्रश्न मिलेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों एक नंबर के लिए, जैसे नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर है, सरदार सरोवर किस नदी पर है, हीराकुंड किस नदी पर है। तो यहाँ पर तो आपके लिए चार चार क्वेश्चन बन जाते हैं, तो काफ़ी अच्छा प्रश्न है। निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? नागल बांध यानी कि जो भाखड़ा नागल बांध है सतलुज नदी पर बिल्कुल है। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी पर है, बिल्कुल है। ये एक नंबर के लिए कई बार बनता है, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर है? तो नर्मदा नदी पर है। भाखड़ा नागल सतलुज नदी, सरदार सरोवर नर्मदा नदी, नागार्जुन सागर गोदावरी नदी, हीराकुंड बांध महानदी उड़ीसा। तो ये बिल्कुल सही है। नागार्जुन सागर गोदावरी ना होकर के ये कृष्णा नदी पर है, कृष्णा नदी पर। अब ये बिल्कुल सही हो गया, नागार्जुन सागर कृष्णा, हीराकुंड महानदी, सरदार सरोवर नर्मदा और नागल बांध भाखड़ा नागल बांध सतलुज नदी पर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, विश्व में हरित क्रांति के जनक हैं, तो ये थोड़ा अजीब सा दिख रहा है। इसका सही उत्तर हो जाएगा नॉर्मन ई बोरलॉग। तो विश्व में, भारत में कहेंगे तो एम एस स्वामीनाथन। तो खैर दोस्तों ये अभी भी बनेगा ही प्रश्न, जब भी एग्जाम होंगे, आज भी बन रहा है प्रश्न, पहले भी बनता था, आने वाले समय में भी प्रश्न जरूर बनेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सदन का सदस्य हुए बिना इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकता है? लोकसभा का अध्यक्ष, विधानसभा का सभापति, विधानसभा का अध्यक्ष या फिर भारत का उपराष्ट्रपति। अब लोकसभा का अध्यक्ष तो लोकसभा के लिए, जैसे विधानसभा ये अलग है, तो इसका सूत्र हो जाएगा भारत का उपराष्ट्रपति। अब उपराष्ट्रपति यानी कि जो राज्यसभा का सभापति होता है वो कौन होता है? तो राष्ट्र, ये राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति। तो इसी के रूप में इनको वेतन ये सब मिलते हैं, वेतन भत्ते। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भारत का उपराष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? जे एल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, अंबेडकर या फिर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा doctor Bhimrao Ramji Ambedkar, option number B. तीनों में भाग लिया था, गांधी जी दूसरे में गए थे और ये तीसरे में गए थे। 1930, 31, 32 में ये तीनों गोलमेज सम्मेलन हुए थे लंदन में। तो इसका उत्तर हो जाएगा option number B, B R Ambedkar, भारतीय संविधान का निर्माता बी आर अंबेडकर। अगला क्वेश्चन है, भारत के पूर्वी तट पर स्थित पत्तन है। पत्तन यानी कि जो पोर्ट होते हैं वो है काडला और हल्दिया, पारादीप और काडला, पारादीप और हल्दिया या फिर हल्दिया और कोच्चि।
तो पारादीप तो नहीं, कांडला तो गुजरात में हो गया, क्योंकि पूर्वी तट पर पूछा तो पश्चिम में आ गया कांडला, फिर ये गुजरात में हो गया, पारादीप सही था। तो हल्दिया जैसे पश्चिम बंगाल में ये सही था, पर कोच्चि ने गड़बड़ कर दिया, गेम बिगाड़ दिया। इसका क्षेत्र हो जाएगा पारादीप और हल्दिया। हल्दिया पश्चिम बंगाल में है, पारादीप उड़ीसा में, तो ये पूर्वी यहाँ हो जाएंगे पूर्वी तट पर, तो इसका क्षेत्र हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इस तरह से प्रश्न भी एग्जाम बन सकता है। अगला प्रश्न है, लोक चित्रकला की मधुबनी शैली भारत के किस राज्य में प्रचलित है? पहले भी आया प्रश्न, अब भी आएगा किसी न किसी एग्जाम में। पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा बिहार में। लोक चित्रकला की मधुबनी शैली ये हो जाएगी बिहार में, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, किस पवार शासक के समय में सोलह सौ छिहत्तर में गुरु राम राय श्रीनगर आए थे? अब आप कहेंगे कि मैंने कहीं पर सोलह सौ निन्यानबे भी पढ़ा है, तो खैर ऑप्शन के हिसाब से आपको जाना है, कहीं आयोग ने भी इस तरह से सोलह सौ निन्यानबे में, पर ये फतेह शाह के समय में आए थे ना, क्योंकि यहाँ पर पूछा कि किस पवार शासक के समय में आए थे, तो ऑप्शन मैंने आपको उत्तर बताई दिया सीधे, जैसे प्रदीप शाह तो खैर सत्रह सौ सत्रह से आए, जगत शाह, ये जगत तो शाह तो नहीं, पृथ्वीपति शाह इससे पहले थे, फतेहपति शाह से। इसका सही उत्तर जैसे फतेहपति शाह है सोलह सौ छिहत्तर में। अब क्योंकि फतेहपति शाह के समय आए थे और फतेहपति शाह ने इनको तीन गांव दान भी दिए थे फतेहपति शाह ने, तो गुरु राम राय, गुरु हर राय के पुत्र थे गुरु राम राय, तो ये आए थे। इनके आगमन पर देहरादून में झंडा मेला लगता है, झंडा मेला लगता है देहरादून में, क्योंकि होली के बाद लगता है। और झंडा मेला के बी से, Que B.S में भी पूछा गया था प्रश्न, झंडा मेला कहाँ लगता है, पर आपको तो भली बात ही पता, आप भी इसमें कितने लाख कितने रुपए जीत जाते। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा फतेहपति शाह, सोलह सौ छिहत्तर में गुरु राम राय आए थे देहरादून। अगला सही उत्तर, अगला प्रश्न है, उत्तरांचल राज्य परिषद का गठन कर बोट क्लब पर प्रदर्शन करने वाले व्यक्ति कौन थे? त्रेपन सिंह नेगी, नरेंद्र सिंह बिष्ट, प्रताप सिंह नेगी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा उत्तराखंड राज्य परिषद का गठन कर बोट क्लब पर धरना देने वाले व्यक्ति थे Trepan Singh नेगी, option number A हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही, option number A Tripen Singh Negi. अगला प्रश्न है, कुमाऊनी भाषा दिवस कब मनाया जाता है? ये भी एग्जाम में आएगा, दो सितंबर, तीन सितंबर, एक सितंबर, चार सितंबर। अब इसको आपको कैसे याद रखना है, कुमाऊनी भाषा दिवस याद करिए, खटीमा गोलीकांड कब हुआ था? एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को। तो ये कौन सा दिवस होगा? कुमाऊनी भाषा दिवस होगा। दो सितंबर को क्या हुआ था? मसूरी कांड हुआ था, कब? उन्नीस सौ चौरानबे में। तो ये कौन सा दिवस होगा? तो ये हो जाएगा गढ़वाल दिवस। बस इस तरह से याद रखिए, एग्जाम में प्रश्न बनेगा। एक सितंबर को कुमाऊनी भाषा दिवस, दो सितंबर को गढ़वाली भाषा दिवस, तो ये आपको दोनों याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर ने टैगोर टॉप, रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर टैगोर टॉप कहाँ पर स्थित है? रामगढ़, कौसानी, मसूरी या फिर नैनीताल। अब नैनीताल में तो है, पर नैनीताल के रामगढ़ में है। रामगढ़ को पर्वतीय फल बाजार जैसे कहा जाता है, तो फल बाजार तो भवाली, पर रामगढ़ में भी फलों का कटोरा कहा जाता है इसको, रामगढ़ को। तो रामगढ़ ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही।
टैगोर टॉप यह है रामगढ़ में। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड विधानसभा का सदस्य बनने के लिए आवश्यक है कि व्यक्ति को क्या होना चाहिए? भारत का नागरिक बिल्कुल होना चाहिए, कम से कम 25 वर्ष की आयु, जैसे उत्तराखंड विधानसभा के लिए, जैसे लोकसभा के लिए 25 वर्ष, विधानसभा के लिए 25 वर्ष, इस तरह से ब्लॉक प्रमुख के लिए 25 वर्ष, किसी लाभ के पद पर ना हो, यानी कि समूह में ना हो, मतलब कि किसी और कहीं भी ना हो सरकारी नौकरी पर, तो उपरोक्त तो सभी हो जाएंगे हमारा बिल्कुल सही, ये सभी बिल्कुल सही। भारत का नागरिक होना ही चाहिए, पागल दिवालिया इस तरह का ना हो, और 25 वर्ष की आयु का हो, किसी लाभ के पद पर ना हो, तो ये सब उत्तराखंड विधानसभा के सदस्य बनने के लिए आवश्यक है। अब आप कहेंगे कुछ समय बाद मेरी भी आयु होने वाली, तो आप भी बन सकते हैं, पर आप पहले तो जॉब लेंगे। ऐसा होता है कि जैसे कई लोग ऐसा भी करते थे, अभी मतलब मैं एक कुछ इंटरेस्टिंग बात बताऊं अभी आपको, कोई एक जैसे पहले वो प्रधान थे, खैर क्योंकि जैसे वीडियो वीडियो में आपको पता है ना कि बयालीस साल तक फॉर्म भर सकते हैं इसमें, इससे पहले वो प्रधान रहे हैं, अभी वर्तमान में उनकी पत्नी प्रधान है। अब बताओ कि वो वीडियो की तैयारी कर रहे हैं एग्ज़ाम की। अब मतलब आप खुद सोचिए कि वीडियो की मतलब कितने लोग लगे हुए हैं वीडियो की जो इन पोस्टों पर के लिए, तो आप लोग भी लगे रहिए इन पोस्टों के लिए, वीडियो VPDO के लिए। उत्तराखंड में ई गवर्नेंस वर्ष मनाया गया 2001, 2000 या फिर 2002, 2007। तो इसका उत्तर हो जाएगा 2001 में उत्तराखंड में ई गवर्नेंस वर्ष मनाया गया 2001 में। अगला क्वेश्चन है, बद्रीनाथ मंदिर के लिए निर्माण के लिए किस कत्यूरी शासक ने भूमिदान दी थी? इसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि आज 31 क्वेश्चन है तो 31 ये आपके लिए है, बाकी 30 क्वेश्चन में से आप बताएंगे कि आपका स्कोर कितना रहा करके। आज का जो हमारा आखिरी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तराखंड के सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग का शीर्ष निकाय कौन सा है? यहाँ पर पूछा गया है। State industrial development corporation of India, state industrial area, industries association of Uttarakhand, special economic zone of Uttarakhand. तो इसका सूत्र हो जाएगा industries association of Uttarakhand, option number C. Forest guard में आया हुआ ये क्वेश्चन है, जब हुआ था सोलह फरवरी 2020 को, सेकंड शिफ्ट में ये प्रश्न आया हुआ है, तो ये बिल्कुल याद रखिएगा, इंडस्ट्रीज एसोसिएशन ऑफ उत्तराखंड। तो फ्रेंड ये थे आज के तीस क्वेश्चन और स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए, जाते जाते वीडियो को शेयर भी जरूर करेगा। तो thank you friend, thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो।